नमस्कार दोस्कों मेरा नाम श्यता दूबे है और आज मैं आपको लेकर आई हूँ सेक्टर 114 में यह जो सेक्टर है यह पूरी तरीके से डेडिकेटेड है कमर्शियल के लिए ही तो आज का जो प्रोजेक्ट है यह है पारस का पारस आर्केड 114 इन्हों ने जो लांच किया है वो है इनका SEO यानि shop come office के plots लेकिन जो actual site है वहाँ पर exit जाने से पहले मैं आपको इनका location बता देती हूँ अभी हम currently एक चौराहे पे खड़े हैं जिस चौराहे का नाम है बाबा ब्रह्मानंद चौक और अगर आप पूरी तरीके से देख सकते हैं तो यह जो ब्रह्मानंद चौक से आपको स्ट्रेट रोड जाती भी दिख रही है यह द्वार का express वे जाएगी और यह जो exact point है यहा तो बारे को डिवाइड करती है तो यह जो exact location है यह बहुत ही खुबसूरत location है क्योंकि यहां से हम द्वार का express वे भी हमें पहुंचने में हार्ली 500 मिटर की दूरी है और जो डेली है वो तो 0 km यहां से है ही तो अब मैं आपको ले चलती हूं इनके actual site पे जहां पे इनके SEO के plots हैं अब मैं proper जहां पर खड़ी हूँ यह इनका SEO का जो development area है वो है इसके just opposite direction में आपको VSR का जो है वो दिख रहा होगा इससे आपको यह project क्याच करने में बहुत ही होगा और अगर हम और भी catchment area की बात करते हैं तो just इसके आज पास जो है टाटा के दो बड़े project हैं टाटा properties नियरबाई में ही शोभा है Central Park में भी अपना 104 में जो है वो project launch कर दिया है hero है so बहुत बड़े-बड़े builders हैं जो इसके आज पास के range में हैं और यहां से डेली भी नियरबाई में ही है डेली का जो द्वारका पार्ट है वो उतनी तरीके से वहां पे इस तरह का कोई commercial नहीं है सो वो catchment area भी इस जो है SEO development को मिलेगा और बहुत से जो डेली NCR के लोग होंगे उन लोगों ने गुड़गाओं का सेक्टर 29 देख रखा होगा बहुत ही अच्छा commercial है जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो सेक्टर 114 है यह पूरी तरीके से commercial सेक्टर है और इस जो पूरे एरिया का development होगा यह सेक्टर 29 जो गुडगाओं का है वो SEO development है बहुत ही superhit वो development हो रखा है जो भी डेली NCR के आज पास रहते हैं वो सेक्टर 29 को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं जैसे वहां पे shops हैं वहां पे restaurants हैं वहां पे pub हैं तो वो अपने आप में यूनिक चीज है जो दूर-दूर से इवें Noida और गाजियाबाद के लोग भी जो हैं वहां पर आपे हैं तो सेम उसी तरीके से इस पूरे एरिया को develop किया जाएगा इसके आज़ पास और भी SEO के plots हैं जैसे इस पेस में निकाला है, MR में निकाला है, M3M के shops हैं बट उनका जो land parcel है वो बहुत बड़ा है वो almost बनकर ready हो चुके हैं तो वहां का जो payment होगा वो आपको within a month और two months के अंदर ही देना होगा उनके plot size भी बहुत बड़े हैं और अगर हम बात करें हम particular जो ये Paris Arcade 114 में खड़ है और उनकी पास जो plot के size हैं वो एक मलब 100 square square yard से वो शुरू हो जाते हैं तो छोटे भी plot size के options हैं और जो SEO का full form होता है वो होता है shop come office सो यहां पर आपके पास options हैं कि आप यहां पर floors के according जो हैं बना सकते हैं किस तरीके से development की जाती है वो sector 29 की जो site है वो देखकर आप सब लोगों को idea लगी चुका होगा और जो एक और बड़ी बात है कि जब भी इस तरीकी की कोई चीज डेवलप होती है तो वहां पर आप 100% है मलब पूरी तरीके से 100% construction कर सकते हैं सो यहां पर आप basement बना सकते हैं आप floors बना सकते हैं लेकिन बिल्डर के एक norms होते हैं इतमीस इनका जो outer facade होगा वो सेम ही रखा जाएगा जो पारस ने बता रखा होगा और रही बात पारस की तो पारस को बेरी फर्म में भी सब लोग जानते हैं पारस milk बहुत ही मशूर है पारस healthcare में हैं इनके बहुत से hospitals हैं पारस real estate में हैं तो यह कई verticals में हैं तो यह बहुत ही अच्छे builders में यह count होते हैं क्योंकि कई verticals में हैं तो कभी इनको पैसे की problem नहीं आने वाली है और जो और भी चीजे हैं कि यहां से investment कितना शुरू होगा तो छोटे जो हैं वो plot size हैं तो investment अराउंड साथे तीन करोड से investment स्टार्ट हो जाएगी तो option बहुत अच्छा है बहुत जादा बहुत जादा भी यहां पे plots जो है वो बचे नहीं हैं अगर मैं आपको दिखाऊं तो digging स्टार्ट हो गई है कुछ जो point wise होते हैं वो भी यहां पे cover up कर लिये गए हैं तो around 1.5 साल के अंद चाहते हैं इस छोटे plot size में आप जाना चाहते हैं और पारस जैसे builder के साथ आप जुड़ना चाहते हैं इतने अच्छे location में आप अपना plot चाहते हैं मतलब SEO के plots चाहते हैं तो नीचे हमारा number आपको दिख रहा होगा उस number पे आप call कीजिए हमें comment कीजिए हमें WhatsApp कीजिए और क उसका